अस्सलाम वालेकुम कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो रमज़ान का पांचवा रोज़ा आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। तो रमज़ान के पाँचवें रोज़े के दिन आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। क्या लेके आई हूँ आसिफ?
अंडा चीज़ी स्प्रिंग रोल।
और उसके साथ में?
और उसके साथ में अम्मी ने लेके आए हैं चिकन क्रिस्पी लॉलीपॉप।
और उसी के साथ में चटाकेदार एक चना मसाला मैं आप लोगों को बनाना बताऊंगी। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। आज मैंने आसिफ को पूछी, देखना चाहती थी क्या आसिफ को मेरी रेसिपी का नाम बरोबर से याद है क्या नहीं? माशाअल्लाह तुझे बरोबर नाम याद था, मैं भूल जाऊंगी मगर तू बरोबर याद रखेगा, है ना आसिफ?
हाँ बराबर बराबर।
बरोबर ना आसिफ? तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन ले ली हूँ। पैन में मैंने डाली हूँ दो चम्मच ऑयल। ऑयल जैसे ही हमारा गर्म हो जाएगा तो एक मीडियम साइज़ का प्याज हम इसमें बारीक कटिंग किया हुआ इसमें ऐड कर देंगे। प्याज को ऐड करने के बाद में हम इसे हल्का सा दो मिनट तक का सिर्फ हमें इसे नरम करना है। इसके बाद में हम इसके अंदर लहसुन भी डालेंगे, मगर थोड़ा सा मैं प्याज को नरम कर लेती हूँ। गाइस ये वाला जो स्प्रिंग रोल होता है इसमें मैंने चीज़ डाल के बनाई हूँ अंडे वाला। ये अगर आप खाएंगे ना तो सारी रेसिपी को भूल जाएंगे और बार बार इसे ही बनाते रहेंगे। तो चलिए थोड़ा सा हमारा प्याज नरम हो गया तो मैंने इसे कर दी साइड में। इसमें मैंने डाल दी चार से पाँच लहसुन एकदम बारीक चॉप करके। आप चॉप करके डालना चाहते हैं तो भी डाल सकते हैं, या नहीं तो आप इसे कुचल के डालना चाहते हैं तो भी डाल सकते हैं। अभी लहसुन डालने के बाद में मैं लहसुन को भी दो मिनट तक का इसी में फ्राई कर लूँगी। इसी के बाद में इसमें हम बाकी के मसाले डालेंगे। ये रेसिपी बहुत सिंपल है। तो चलिए अभी हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्ची। शिमला मिर्ची को भी आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कटिंग कर लेना। एक गाजर ले लेंगे, गाजर को मैं कद्दूकस कर लूँगी। सारे बर्तन को साफ़ करके डालना है, वेस्ट हमें कुछ नहीं करना है। अभी ये जैसे ही हम डाल देंगे इसके बाद में कुछ मसाले भी इसके अंदर ऐड होंगे। वो जो मसाले मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ वो सारे मसाले हमारे घर में ही रहेंगे। एक वाटी भर के हम इसमें डाल देंगे पत्ता गोभी बारीक बारीक कटिंग करके। अभी देखिए गाइस, बच्चे लोग तो भाजी तरकारी खाते नहीं है, मगर इस तरह की जब हम रेसिपी बनाकर हमारे बच्चों को खिलाएंगे ना तो बच्चे भाजी तरकारी भी खाने लग जाएंगे और साथ में हमारे दिल की ख्वाहिशें भी पूरी हो जाएगी। बराबर बोलिए ना आसिफ?
बराबर।
अभी मैंने क्या कि पत्ता गोभी डालने के बाद में दो मिनट तक का उन सबको अच्छी तरह से मिक्स करके दो मिनट पका ली। एक चम्मच मैंने डाल दी हरी मिर्च का पेस्ट। हरी मिर्च का पेस्ट डालने के बाद में भी मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर रही थी। अभी इसमें डाल दूंगी विनेगर, तो एक चम्मच भर के मैं इसमें विनेगर ऐड करूंगी। अभी मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच डार्क सोया सॉस। बराबर बोलिए आसिफ?
बराबर बराबर।
डार्क सोया सॉस डालने के बाद में मैं इसमें ऐड करूंगी रेड चिल्ली सॉस, एक चम्मच भर के मैं डालूंगी, ये भी मैंने ऐड कर दी। इसी के साथ में मैं इसमें डालने वाली हूँ आधा चम्मच काली मिरी पाउडर और आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर। बराबर?
बराबर।
चलो ये सब डाल दी। देखिए इसमें मसाले कितने कम है।
एक चम्मच नमक डालेंगे और एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे हम इसमें। धनिया पाउडर और ये सारी चीज़ें तो हमारे घर में मौजूद ही होती है, वो सारी चीज़ें हम इसमें ऐड कर देंगे। अभी ये डालने के बाद में मैं इसे खूब अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। ज़रूरत लगा अगर मिक्स करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है और या आपको तेल कम लग रहा है तो थोड़ा सा आप तेल इसमें ऐड कर देना, या नहीं तो थोड़ा सा आप पानी का छींटा भी इसके अंदर मार सकते हैं। इसी के साथ में आधे नींबू का रस मैं निचोड़ के डालूंगी, बीज को फेंक देना है, सारे रस को इसमें डाल देना है। आज का वीडियो आसिफ ने बहुत अच्छे से स्लो स्लो बनाया है कि मुझे बात करने भी जम रहा है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें डाल दूंगी मैं छः मीडियम साइज छः अंडे।
हाँ मीडियम साइज़ के अंडे छह अंडे।
<laughs> छः अंडे मैं इसमें ऐड कर दूंगी। अब अंडे डालने के बाद में हम इसे मीडियम गैस पे अच्छी तरह से पका लेंगे, जैसे कि हम भुर्जी बनाकर रेडी करते। इसी के साथ में आधा मुट्ठी हरा धनिया कटिंग करके मैं डाल दूंगी। हो गया ये हमारा रेडी। इसके अलावा इसमें हमें और कोई चीज़ें जल्दी मिक्स करने की ज़रूरतें नहीं है, बराबर ना।
हाँ।
ये इतना टेस्टी बना था और इतना अच्छा लगा था ना, मेरे घर में सबसे ज़्यादा ये वाली रेसिपी मेरे बच्चों को और तुम्हारे भाई को बहुत ही पसंद आई। अभी क्या करेंगे, दो से तीन मिनट तक का हम इसे पका लेंगे। पकाने के बाद में हम इसको गैस को बंद कर देंगे। बंद करके इसे हम अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे। फिर उसके बाद में हम इसे स्प्रिंग रोल में, वो जो आती है ना पट्टी, पट्टी में हम भरेंगे।
पट्टी उसमें भरेंगे।
गाइस वो सारी पट्टी मैंने कहाँ से ली हूँ, कहाँ से नहीं ली हूँ, अगर आपको देखना है तो मेरे अफरोज़ रेसिपी ब्लॉग पे मौजूद है, आप लोग देख सकते हैं। तो ये वाली वो पट्टी है। यहाँ पर हम इसे कटिंग कर लेंगे, जितनी ज़रूरत है उतना बाहर निकालेंगे और बाकी का अंदर ही रखेंगे। इसे पूरा बाहर मत निकाल लेना, इसमें हवा लगती है तो ये कड़क हो जाते हैं या सुकड़ जाते हैं। तो देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, थोड़ा थोड़ा निकाल लूँगी और बाकी का एक कपड़े में लपट कर एक साइड में इसे रख दूंगी। और इसे निकालना भी आराम से है, बहुत ध्यान से और बहुत केयरफुल, क्या बोलते हैं आसिफ?
केयरफुली।
केयरफुली आपको इसे निकालना है। देखिए मैं कैसे निकाल रही हूँ आराम से। अब बाकी का तुम्हारे भाई को दे दी, मैं बोली इसे लपेट के तुम रख देना। अभी इसके अंदर देखिए यहाँ पर मैं क्या करूँगी, ये जो हमने अंडे का बैटर बना के रखे थे, ये मैं दो चम्मच बैटर इसमें भरूंगी। ज़्यादा भी मत भरना, कम भी मत भरना, बरोबर मीडियम भरना कि आपके घर वालों को खाने में भी मज़ा आए। नहीं तो ऐसा लगेगा कम कम भर देंगे तो ऐसा लगेगा क्या खा रहे क्या नहीं खा रहे, कुछ पता नहीं चलेगा। अभी यहाँ पर मैं इसके ऊपर रख दूंगी चीज़, चीज़ स्लाइस।
हाँ।
कौन सी चीज़ स्लाइस है ये?
ये अमूल की चीज़ स्लाइस है।
अमूल की चीज़ स्लाइस मैंने रख दी। अभी आप लोग हाथों पे ध्यान दीजिए, एक तरफ से मैंने पलट दी, दूसरी तरफ भी पलट दी। अभी ये मैंने मैदे का थोड़ा सा घोल बना के रखी थी, ये मैं दोनों तरफ लगा दूंगी। अभी देखना मैं कैसे इसे पलटती हूँ। ये बाजू से भी हम इसे पलट देंगे।
आराम से। फिर ये साइड से भी हम इसे पलट देंगे आराम से। फिर हम इसे एक चक्कर और गोल लगा लेंगे। ये बाजू में भी हम इसमें मैदे का घोल लगा लेंगे। दो चम्मच मैदा ले लेना, थोड़ा सा पानी डाल के उसका एक घोल बनाकर रेडी कर लेना। बहुत ही सिंपल है। वो पैकेट के ऊपर भी लिखा होता है कि आपको ये स्प्रिंग रोल कैसे बनाना है, डिज़ाइन भी बनी होती है उसके ऊपर, वो देखकर भी आप बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए एकदम परफेक्ट शेप में मेरा स्प्रिंग रोल बनकर रेडी हो चुका है। माशाअल्लाह, ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है।
हम्म।
अभी मैं आपको हाथ में उठाकर भी बताती हूँ। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है ना। ऐसे ही करके हम सारे बनाकर रेडी कर लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर सारे बना के रेडी करके रख चुकी हूँ। अभी हमें क्या करना, इसे करना है फ्राई। तो फ्राई करने के लिए मैंने एक पैन, एक कढ़ाई में तेल रखी हूँ गर्म होने के लिए। तेल जैसे ही गर्म होएगा तो गैस को आप मीडियम पे कर देना और एक एक करके ये पीस इसमें छोड़ देना। इसे गर्मा गर्म ही खाना, जितना गर्मा गर्म खाएंगे उतना खाने में इसका मज़ा आएगा। इसे टमाटो केचप के साथ में भी खा सकते हैं, मोयोनीज के साथ में भी खा सकते हैं, या नहीं तो ऐसी बहुत सी चटनी की रेसिपी मैंने अपने चैनल पे मौजूद की हूँ, वो उसमें से कोई भी एक चटनी बना के भी आप खा सकते हैं। लिंक आई बटन में आ जाएगा।
आ जाएगा।
हल्का हल्का ये गोल्डन हो जाएगा तो इसे निकाल लीजिए। आप एक टिश्यू पेपर पे रख देना, इसका जितना एक्स्ट्रा तेल है वो सारा तेल आपका निकल जाएगा। बराबर बोली ना, सिर्फ थोड़ा ये तेल ज़्यादा पीता है तो इसीलिए मैं आपको ये सजेशन
एकदम बराबर। हाँ सजेशन।
कर रही हूँ। तो यहाँ पे हमारे मस्त स्प्रिंग रोल, अंडा चीज़ी स्प्रिंग रोल बनकर रेडी हो चुके। चलिए अभी हम आते हैं हमारा
चिकन क्रिस्पी लॉलीपॉप कुछ अलग तरीके से।
हाँ चिकन क्रिस्पी लॉलीपॉप बनाने के लिए। यहाँ पे मैंने आधा किलो चिकन ली हूँ बगैर हड्डी वाला, और इसे मैंने अच्छी तरह से साफ़ करके अच्छी तरह से धो ली हूँ। इसे मैंने डाल दी हूँ जार में। इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज कटिंग करके। अगर आपके पास में इस तरह का जार नहीं है तो सेम काम आप मिक्सर के बर्तन में भी कर सकते। एक मुट्ठी हरा धनिया हम इसमें ऐड कर देंगे। इसी के साथ में कुछ पाउडर मसाले भी मैं ऐड करूँगी, तो चलिए वो भी बता देती हूँ। एक चम्मच भर के मैं डार्क सोया सॉस डालूंगी, बराबर बोलिए आसिफ?
बराबर।
उसी के साथ में एक चम्मच भर के मैं हरी मिर्च का पेस्ट डालूंगी। उसी के साथ में मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। वाटी को अच्छी तरह से साफ़ करना, वेस्ट कुछ भी मत करना। आज मेरे बेटे ने वीडियो एकदम बराबर रखा है कि मम्मी अच्छे से बात कर सके। नमक डाल देंगे आधा चम्मच और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। नमक और मिर्च जो है ना गाइस, आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं। देखिए इतनी लंबी चौड़ी रेसिपी रहती है, बोलने में थोड़ा डगमगा जाती हूँ तो आप लोग नाराज़ मत होना। इसी के अंदर मैं डालूंगी एक चम्मच भर के
पेरी पेरी मसाला।
पेरी पेरी मसाला, अगर आपके पास में पेरी पेरी मसाला है तो डालिए, नहीं है तो स्किप कर दीजिए। बस ये रेसिपी को आप प्यार से बनाइए, पेरी पेरी मसाले का टेस्ट इसमें आ ही जाएगा, है ना।
हाँ।
एक नींबू का रस हाथों की मदद से निचोड़ के डालिए, इतना निचोड़ो इतना निचोड़ो कि पूरा रस निकल जाना चाहिए, है ना। जैसे कि रमज़ान में अभी हम लोग हमारे हस्बैंड को निचोड़ने वाले हैं शॉपिंग करने के समय, है ना आसिफ।
हाँ। हाँ।
इसी के साथ में मैंने क्या ली हूँ इसके अंदर चीज़, है ना। कौन सा चीज़ क्यूब डाली हूँ?
अमूल का चीज़ क्यूब।
अमूल का चीज़ क्यूब मैंने इसमें एक ऐड कर दी हूँ। उसी के साथ में मैं डाल लूँगी ब्रेड क्रम्ब। ब्रेड के मेरे पास में टुकड़े रखे हुए थे फ्रिज में, वो सारे मैंने डाल दिए। अगर आपके पास ऐसे टुकड़े नहीं है तो चार से पाँच ब्रेड के टुकड़े आप तोड़ के इसमें डाल दीजिए। इसी के साथ में डालेंगे दो चम्मच ऑयल, है ना।
हाँ।
अब ऑयल डालने के बाद में और कुछ नहीं डालना है, इसका ढक्कन लगा देना और इसे पीस लेना है अच्छी तरीके से। बहुत लोग सोचते हैं हमारे पास ये मिक्सर नहीं है तो हम ये रेसिपी को कैसे बनाएं, तो आप लोग को मैं फिर बोलती हूँ मिक्सर के बर्तन में भी ये काम हो जाएगा, हो जाएगा ना सिर्फ।
हो जाएगा।
तो चलिए अभी मैंने इसे अच्छी तरह से पीस ली हूँ, पीस कर हो चुका है। अभी मैं क्या करूँगी, इससे पूरा हाथों से इकट्ठा कर लूँगी। इकट्ठा करने के समय थोड़ा सा मैं घर हाथ में ऑयल लगा लूँगी। चलिए ऑयल लगा के मैं इसे खूब एक, एक तरफ कर लेती हूँ, यानी मिक्स कर लेती हूँ जो इधर उधर हो गया है, है ना सिर्फ मस्त एकदम।
बराबर।
और ये भी खाने में इतना ज़बरदस्त बना था ना कि आप पूछो ही मत, इसका भी टेस्ट बहुत ही अच्छा था। तो चलिए अभी हम चिकन लॉलीपॉप बनाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये मंगाई हूँ एक्सट्रीम की कांडी, ये आपको कोई भी दुकान पे आसानी से मिल जाएगी, है ना।
हाँ।
और आप, आप लोगों के घर में भी मौजूद रहेगी, बच्चों लोग का प्रोजेक्ट वगैरह बनाने के लिए ये सब चीज़ें बहुत लगती है, तो वो आप यूज़ कर सकते। उसके ऊपर मैंने लगा दी चीज़, स्लाइस चीज़, जैसे कि एक टुकड़ा स्लाइस चीज़ का था ना, तो उसको कटिंग करके मैंने दो कर ली और एक और दो, दो अलग-अलग करके लगाई।
हाँ स्लाइस चीज़। हाँ दो अलग अलग करके लगाए।
हाँ, एक इसमें लगा ली और एक दूसरे में लगा ली, कांडी में लगा ली।
कांडी में लगाए। मतलब एक चीज़ स्लाइस में दो कांडी बनी।
हाँ, एक चीज स्लाइस में दो कांडी हमारी लॉलीपॉप बन गई।
हाँ।
चलिए अभी क्या करेंगे, जिसमें मैंने चीज़ लगाई हूँ उसी के ऊपर ये चिकन को लेंगे और इसके ऊपर ऐसे लपेट देंगे। सॉरी, आपको आसानी से समझ में आ गया रहेगा। अब मैं खा पी ली हूँ और खा पी के आवाज़ दे रही हूँ वीडियो में, तो डकार तो ज़रूर आएगी, है ना।
हाँ।
अब आवाज़ भी दे रही हूँ तो खाने की डकार भी साथ में आ रही है, सॉरी बोल रही हूँ इसलिए। यहाँ पर देखिए हमारे इस तरह से अच्छे तरीके से इसे चारों बाजू से पैक कर लेना है, अच्छे से एक लॉलीपॉप का शेप देना है इस तरह का, बहुत सिंपल है गाइस, आप लोग सीख ही जाएँगे, कोई इसमें हार्ड काम नहीं है।
एक तो मैंने भी बनाया था।
एक एक आसिफ ने भी बनाया था। फिर मैंने एक कढ़ाई में तेल रखी हूँ गर्म होने के लिए। जैसी तेल गर्म हो जाएगा तो गैस को कर देना मीडियम पे। और यहाँ पर मैंने कॉर्नफ्लावर का घोल बनाई थी, यानी तीन से चार चम्मच कॉर्नफ्लावर ली थी, उसके अंदर पानी डाल के उसका एक घोल बनाकर रेडी करी थी। अभी वो घोल में मैंने लॉलीपॉप को डिप की, उसके बाद में मैंने ब्रेड क्रम्ब में डिप की।
हाँ।
अच्छी तरह से ब्रेड क्रम्स इसके ऊपर लग जाने चाहिए। और इसे इस गर्मा गर्म तेल में मैंने छोड़ दी। माशाल्लाह, ऐसे तो एक्सिम खाई जाती है, मगर पहली बार देखा जा रहा है कि लॉलीपॉप भी खाया जा रहा है।
हाँ।
वो कांडी भी सोचती रहेंगी कहाँ मैं फ्रिज में रहती थी और कहाँ मुझे तेल में खौलाया जा रहा है, है ना।
हम्म, हाँ।
मैंने ऐसा कौन सा गुनाह कर दी जो गरम गरम तेल में डाल के मुझे पका रहे हैं ना आसिफ।
बराबर।
तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम इसे कम से कम 10 मिनट तक का मीडियम गैस पे फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे देखिए हमारे मस्त एकदम टेस्टी लॉलीपॉप बनकर तैयार हो चुके हैं। ऊपर कितना अच्छा दिख रहा है उस पे मत जाना, अंदर के टेस्ट के ऊपर जाना। अभी बारी आती है हमारी चना मसाला बनाने की। तो तीन चम्मच तेल गरम हो जाएगा तो उसमें आधा चम्मच राई, राई जैसी तड़कने लगेगी चटक मटक करके, तो उसके अंदर हम आधा चम्मच ज़ीरा डाल देंगे। राई चटक रही है तो पूरे कैमरे में भी नज़र आ रहा है कि राई चटक रही है। जैसी हमने आधा चम्मच ज़ीरा डाल दिए, थोड़ा सा करी पत्ता डाल देना, उसी के साथ में इसे थोड़ा चम्मच से चलाते रहना। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर ली थी, उसका पेस्ट बना के भी मैंने इसमें ऐड कर दी। अभी टमाटर के अंदर के बर्तन में जो थोड़ा पानी लगा था उसे भी मैंने खंगाल कर इसके अंदर डाल दी। अभी एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी। वाटी को अच्छी तरह से साफ़ करेंगे, वेस्ट कुछ भी नहीं करेंगे। इसमें ज़्यादा मसाले नहीं जाएंगे, मसाले बहुत कम जाएंगे, मगर खाने में बहुत मज़ेदार रहेगा। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई हल्दी पाउडर और एक चम्मच भर के चना मसाला पाउडर आप डालना। चना मसाला पाउडर एवरेस्ट का भी मिलता है, वो भी यूज़ कर सकते हैं। और हल्का सा नमक डालेंगे। नमक इसलिए कम डालूंगी क्योंकि मैंने चना बॉईल करने के समय भी नमक को डाल चुकी हूँ। अभी ये डालने के बाद में हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तीन से चार मिनट तक का मसालों को अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक का इसमें तेल नहीं छूटता है। चलिए अभी मैंने क्या की थी, चने के बारे में इधर ही बता देती हूँ क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। यहाँ पर मैंने ली थी एक वाटी चना। चने को मैंने अच्छी तरह से धो के कम से कम चार से पाँच घंटा भिगो के रखी थी। फिर उसमें एक गिलास पानी डाल के और हल्का सा नमक डाल के कुकर में मैंने इसकी सीटी लगा ली चार से पाँच। चार से पाँच सीटी में हमारा चना अच्छी तरह से गल गया, ये देखिए, है ना। और ये काले चने हैं, बराबर बोली ना आसिफ?
एकदम बराबर।
चलिए चने में भी हमने नमक डाले थे और मसाले में भी हमने नमक डाले, इसे इसीलिए नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालना।
आधे नींबू का रस इसके ऊपर निचोड़ देना। इसी के साथ में थोड़ी सी कस्तूरी मेथी यानी आधा चम्मच और बारीक बारीक कटा हुआ हरा धनिया और थोड़ी सी हरी मिर्ची आप डाल देना। हरी मिर्ची पसंद है तो डालिए, नहीं तो हरी मिर्ची को स्किप कर दीजिए। और हरा धनिया डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स करना और उसके बाद में इसे गर्मा गर्म पाव के साथ खाना है तो पाव से खाओ या चम्मच से ऐसे ही इसके मज़े लेने तो ऐसे भी ले सकते हैं, या नहीं तो घर में पूरी बना देना, कोई काम नहीं कर रहा रहेगा ना घर के अंदर रमज़ान में तो उसको आटा गूंद के पूरी बनाने के लिए बिठा देना, है ना आसिफ?
हाँ।
हाँ ये काम एक कर देना। तो चलिए यहाँ पे हमारा चना मसाला बनकर भी रेडी हो चुका है। तो कैसी लगी आप लोगों को मेरी आज की इफ्तारी, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। इस तरह की अच्छी अच्छी रेसिपी की वीडियो देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हुई आपको एक अच्छी सी रेसिपी के साथ में और अच्छे ब्लॉग के साथ में। तो चलिए देखते हैं आज की इफ्तारी। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला सबके दस्तरखान इसी तरह से भरे हुए रखे। मेरे घर में नहीं, हर एक मोमिन के घर में, हर एक इंसान के घर में अल्लाह ताला सबकी रोज़ी रोटी में इतनी बरकत दे इस महीने में क्या सबके घर में इसी तरह के दस्तरखान भरे रहे। बस यही दुआ करती हूँ मैं। अल्लाह हाफिज़। आप लोग भी दुआ में याद रखना और मैं भी याद।